दोस्तों, बॉलीवुड की दुनिया में हर दिन कुछ ना कुछ धमाकेदार होता है, लेकिन आज की खबर वाकई हैरान करने वाली है। Ranveer Singh और Diljit Dosanjh के फैंस के लिए एक तो बुरी खबर है। अक्षय कुमार ने उनकी आने वाली film singh is king 2 को रोक दिया है। हाँ, आपने सही सुना। तो चलिए जानते हैं इस पूरी कहानी के पीछे का सच। पहले थोड़ा पीछे चलते हैं। singh is king जो 2008 में रिलीज हुई थी, वो फिल्म जिसने अक्षय कुमार को किंग ऑफ कॉमेडी बना दिया। कटरीना कैफ के साथ उनकी जोड़ी और प्रीतम के धमाकेदार गाने जैसे तेरी ओर और जी करदा ने फिल्म को ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर बना दिया। ये फिल्म सिर्फ बॉक्स ऑफिस पर नहीं बल्कि फैंस के दिलों में भी बस गई। लेकिन अब कहानी में ट्विस्ट ये है कि Ranveer Singh और Diljit Dosanjh की जोड़ी लेकर singh is king 2 बनाने की तैयारी हो रही थी और तभी अक्षय कुमार ने बड़ा दांव खेल दिया। खबर यह है कि अक्षय कुमार के पास singh is king के इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का 50% हिस्सा है, यानी बिना उनकी मंजूरी के कोई सीक्वल नहीं बन सकता। रणवीर और दिलजीत को लेकर यह प्रोजेक्ट लगभग फाइनल था, लेकिन अक्षय ने अपनी पावर का इस्तेमाल कर दिया। इंडस्ट्री रिपोर्ट्स की माने तो अक्षय का कहना है कि वह इस फिल्म की कहानी को लेकर संतुष्ट नहीं है और जब तक उनकी हामी नहीं होगी ये फिल्म आगे नहीं बढ़ेगी। अब सवाल ये उठता है कि Ranveer Singh और Diljit Dosanjh ने इस पर क्या कहा। इंडस्ट्री इंसाइडर्स का कहना है कि दोनों एक्टर्स इस फिल्म को लेकर काफी एक्साइटेड थे। रणवीर जो अपनी एनर्जी और एंटरटेनमेंट के लिए जाने जाते हैं और दिलजीत जो खुद एक पंजाबी आइकन है, इन दोनों की जोड़ी ने फैंस के बीच काफी हलचल मचा दी थी। लेकिन अब दोनों के सपने फिलहाल अटके हुए हैं अक्षय कुमार की मंजूरी पर। क्या ये फिल्म बनेगी या फिर ये प्लान डिब्बे में बंद हो जाएगा? फैंस इस खबर से काफी नाराज हैं और कंफ्यूज भी हैं। कुछ फैंस का कहना है कि सीक्वल में अक्षय को ही होना चाहिए, तो कुछ का मानना है कि रणवीर और दिलजीत की जोड़ी फ्रेश और धमाकेदार होती। इंडस्ट्री में भी इस बात पर काफी चर्चा हो रही है कि अक्षय कुमार ऐसा कर क्यों रहे हैं। क्या वो खुद इस फिल्म का हिस्सा बनना चाहते हैं या उन्हें स्क्रिप्ट से कोई दिक्कत है? अब सवाल यह है कि आगे क्या होगा। अक्षय कुमार को लेकर एक रिपोर्ट ये भी कहती है कि वो खुद इस फिल्म का हिस्सा बन सकते हैं, लेकिन प्रोडक्शन टीम को कहानी दोबारा लिखनी होगी। क्या रणवीर और दिलजीत को मौका मिलेगा या फिर अक्षय इसे अपने नाम करेंगे? ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन इतना जरूर है कि यह मसला जल्द सुलझना चाहिए, क्योंकि फैंस को इस धमाकेदार फ्रेंचाइजी का बेसब्री से इंतजार है। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है? क्या अक्षय कुमार को इस फिल्म का हिस्सा होना चाहिए या रणवीर और दिलजीत के साथ ये फिल्म बननी चाहिए? comment करके हमें जरूर बताएं और ऐसी ही ताजा और मजेदार अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। ये बॉलीवुड की दुनिया है, यहाँ हर दिन एक नया ड्रामा चलता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्टे फिल्मी।